मैम, आज जो मुख्यमंत्री जी ने ये घोषणा की है उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आज जो स्थानीय निकायों के जितने अध्यक्ष हैं उनके लिए जो फैसला लिया गया है कि जनता सीधे रूप से अपने स्थानीय निकायों के अध्यक्ष को चुनेगी, ये बहुत ही अच्छा फैसला उन्होंने लिया है। इसका हम स्वागत करते हैं और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का आभार व्यक्त करते हैं इस फैसले के लिए, क्योंकि इसमें एक योग्य व्यक्ति चुन के सीधा जनता जो है योग्य व्यक्तियों का चुनाव करके हमारे स्थानीय निकायों का अध्यक्ष बनाएगी और उसमें वो स्वतंत्र होके और अपने पूरे अधिकारों का प्रयोग करके और विकास की गति और ज़्यादा बढ़ेगी इससे, और भ्रष्टाचार पे लगाम लगेगी। कहीं ना कहीं बहुत सारे जो विपक्षी और बहुत सारे जो दल होते हैं वो सियासत करके, और आपने देखा कि नो कॉन्फिडेंस वाले इस तरह के जो एग्जाम्पल देखने को इसमें आते थे, तो उसके ध्यान में रखते हुए ये बहुत अहम निर्णय लिया गया है। इससे भ्रष्टाचार के साथ साथ बहुत सारे ऐसे काम होते थे कि जिसमें उसको एक दबाव महसूस रहता था, तो वो जो दबाव है वो सीधा सीधा खत्म होके उसमें अध्यक्ष अपना कार्यों को सुचारू रूप से करवा।
मैं वार्ड नंबर 8 से संगीता सचदेवा, नगर parshad. आज हमारे माननीय cm साहब ने एक अनाउंसमेंट की है कि नगर पालिका हो या nagarprishad हो, उस जैसे नगर निगम में मेयर चुना जाता है वैसे ही नगर पालिका में भी अब मेयर चुना जाएगा। चेयरपर्सन के जो चुनाव होंगे वो जनता चुनेगी, अब अपने वोट डालकर प्रधान चुना जाएगा कमेटी की। यानी अब cm साहब ये चाहते हैं कि जो हमारी जनता है, जनता, cm साहब इस बात से परिचित हो चुके हैं कि जनता बहुत जागरूक हो चुकी है और जागरूक जनता जानती है कि कमेटी का प्रधान कौन बनना चाहिए, इसलिए जनता पर छोड़ दिया कि जनता चुनाव करेगी और अपना मतदान करेगी और अपने आप कमेटी बनाएगी और अपने अपने शहर का विकास करवाएगी। इसलिए मैं cm साहब के लिए हुए डिसीजन से बहुत ज़्यादा कन्विंस हूँ। तो cm साहब ने आज डिसीजन लिया है, मैं उनका सम्मान रखती हूँ कि ये बहुत अच्छा डिसीजन लिया है। जैसे इस बार हमने nagarprishad अपनी बीजेपी की कमेटी बनाई और बीजेपी के ही एमसीओ ने बीजेपी की ही कमेटी के बने हुए प्रधान को अविश्वास पत्र देकर गिराया गया और सारी sirsa की बागडोर को जो अपने हाथ में ले ली और एक भी विकास का काम नहीं होने दिया। जब मैं हमारी पास टाइम में शीला सहगल थी, वह उसके अंदर काम करने की जिज्ञासा भी थी, वह काम करवाया भी करती थी, उसने काफ़ी गलियों का निर्माण किया, काफ़ी कुछ काम भी करवाए हैं। और लेकिन सत्ता की लालच में आकर कुछ लोगों ने उस बेचारी को अविश्वास पत्र देकर उसको गिरा दिया और अपनी बनी बनाई कमेटी को ख़राब कर दिया, जिसके कारण आज हमारा sirsa लवारिस हो चुका है। इसलिए मैं एक बार फिर कहूँगी कि cm साहब ने जो डिसीजन लिया है मैं उसका सम्मान रखती हूँ।
इसी प्रकार से सभी नगर निगम की तर्ज पर नगर पालिका और नगर परिषद का चुनाव भी डायरेक्ट कराने की मंशा सरकार की बनी है। इसी प्रकार से जिला परिषद का भी विधानसभा की तर्ज पर 3 दिन का सेशन बुलाया जाएगा, जिला परिषद का और नगर निगम का, ताकि उसमें एक अच्छी चर्चा के तहत, अब तो केवल मीटिंग होती है आधे घंटे की, 2 घंटे, 3 घंटे की भी होगी मीटिंग, वो अब कुछ मुद्दों पे चर्चा करके वो लमसम करके निपट जाते हैं। एक अच्छी चर्चा है और उसमें अच्छी चर्चा करके इस प्रकार से जब जिला परिषद का जिला लेवल पे होगा, नगर निगम का नगर निगम में होगा। स्पीकर की अभी टेंटेटिवली बात यह तय की गई है, जब मेयर डायरेक्ट चुन के आया, या तो मेयर हो उनका, या फिर किसी भी जिला परिषद का कोई भी सीनियर यदि कोई सदस्य है उसको उसका स्पीकर बनाया जाए। ये भी ऐसा विचार हुआ है और उसके विस्तार में जाएंगे।